वीडियो में जिस वनौषधि को आप देख रहे हैं, इस औषधि में सबसे अधिक चमत्कारिक गुण यह है कि सर्प विष को उतारने के लिए यह एक उत्तम दवा है। इसकी जड़ का चूर्ण एक तोला लेकर घी के साथ मिलाकर पिलाने से चमड़ी के अंदर पहुंचा हुआ saap ka jahar दूर होता है। दूध के साथ पिलाने से खून तक पहुंचा हुआ सर्प विष नष्ट होता है। कूट के चूर्ण के साथ पिलाने से मांस में व्याप्त हुआ सर्प विष, हल्दी के चूर्ण के साथ खिलाने से हड्डी में पहुंचा हुआ सर्प विष, अश्वगंधा के चूर्ण के साथ खिलाने से चर्बी में फैला हुआ सर्प विष और चंडाल कंद या ईश्वर मूल के कंद के चूर्ण के साथ देने से ठेठ वीर्य तक पहुंचा हुआ सर्प विष नष्ट होता है। मगर यह गुण सफेद फूल की अपराजिता में ही विशेष रूप से रहता है, ऐसा वृद्ध वैद्यों का कथन है और काफी प्राचीन आयुर्वेदिक किताबों में भी इसका वर्णन देखने को मिलता है, जिसके बारे में उनके लेखकों ने बहुत ही ज़्यादा तारीफ की गई है। तो आज की वीडियो में हम इसी वनौषधि के कुछ अन्य उपयोग व फायदों के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि इसकी पहचान क्या है इसके बारे में मैं पहले ही दो वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। जो अभी चमत्कारिक बात मैंने आपको बताई है उसकी मान्यता हमारे प्राचीन ग्रंथों में भी पाई जाती है। सुश्रुत संहिता के अंदर द्रवीकर सर्प की चिकित्सा में और द्रव्यों के साथ साथ अपराजिता का प्रयोग भी दिया हुआ है। चरक संहिता में भी द्रवीकर सर्प के काटने पर निर्गुंडी की जड़ की छाल और अपराजिता की जड़ की छाल को समान भाग लेकर जल के साथ पीस कर पिलाने का आदेश किया गया है। अथर्ववेद में भी इस औषधि को चितकबरे, कोड़िए और वज्र नामक सांप और बिच्छू के विष को नाश करने वाली माना है। उपर्युक्त अवतरणों से मालूम होता है कि यह औषधि आमाशय पर असर पहुंचाकर विवेचन करने में सहायता देती है तथा मूत्र निसारक भी है। यकृत के ऊपर भी यह प्रभाव डालती है और सांप तथा बिच्छू के जहर को दूर करने में भी यह प्रभावशाली मानी जाती है। जलोदर जैसे कष्टदायक समस्या में अपराजिता की जड़, शंखपुष्पी की जड़, दंतीमूल और नील की जड़ चारों औषधियों को छह छह ग्राम लेकर पानी के साथ पीसकर इनका रस निचोड़कर चार तोला गोमूत्र के साथ पिलाने से जल रेचक असर होकर जलोदर में आराम होता है।
इसी प्रकार इसके बीजों को भून कर उनका चूर्ण एक ग्राम से तीन ग्राम तक देने से प्लीहा, यकृत की वृद्धि तथा जलोदर में चमत्कार पूर्ण लाभ होता है। पागलपन में भी श्वेत अपराजिता की जड़ की छाल बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इसकी जड़ की छाल के स्वरस को चावलों के धोवन और गाय के घी के साथ पिलाने से पागलपन अर्थात सब प्रकार का पागलपन का नाश होता है। सूजन में अपराजिता की जड़ की छाल को जल में घोट कर पिलाने से सूजन में बहुत ही ज़्यादा लाभ होता है। जिनको भोजन करने के बाद पेट में हल्का या ज़्यादा दर्द रहता है, उनको नीली अपराजिता की जड़ की छाल को एक से तीन ग्राम तक शहद और गाय के घी के साथ एक सप्ताह तक सेवन कराने से सब प्रकार का दर्द नष्ट होता है। लेकिन उपयोग करते समय ध्यान रखें, शहद और घी समान भाग लेने से जहरीले हो जाते हैं, इसलिए इन दोनों वस्तुओं को मिलाते समय इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि दोनों चीज़ें समान भाग न हो। तो दोस्तों, ये थे अपराजिता के कुछ चमत्कारिक नुस्खे व फायदे। अगर आपको ये नुस्खे अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी प्रकार की चमत्कारिक जानकारी अपनी वीडियो के माध्यम से देते रहते हैं।